नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Top Trending GK में। Railway RRB NTPC maths series में आज हम बेहतर नंबर सेट करने वाले हैं, जिसके अंदर तीन मार्च का प्रथम शिफ्ट का और सेकंड शिफ्ट का केवल मैथ के सवालों को डिस्कस करेंगे और उनमें भी इंपॉर्टेंट सवालों को डिस्कस करने वाले हैं। और इससे पहले जितने भी पेपर हुए हैं उनकी वीडियो अपलोड की जा चुकी है। यदि आपको वो करनी है तो आप RRB NTPC 2021 all shift maths solution के नाम से प्लेलिस्ट ऑप्शन चेक कर सकते हैं। इसके बाद में बात करें कि इसकी पीडीएफ, तो वो आपको योगेश मैथ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि पहले पेपर को डिस्कस करते हैं शिफ्ट एक का।
कंटिन्यू करा उससे पहले आपके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी जो कि टेक्स्ट बुक की ओर से है, आपकी स्पेशल मॉक टेस्ट के लिए जो ग्रुप डी और एनटीपीसी सीबीटी 2 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, डेली एक मॉक टेस्ट जरूर लगेगा, समय बहुत कम बचा है। अभी यदि आप Testbook Pass लेते हो तो आपको छः मंथ की एक्स्ट्रा वैलिडिटी फ्री मिल रही है। इसमें यदि आप TTGK Coupon Code यूज़ करेंगे तो यहाँ पर भी एक्स्ट्रा थर्टी नाइन रुपये के डिस्काउंट के बाद इस डील को आप थ्री सिक्सटी रुपये में ग्रैब कर सकते हो। अभी वैलिडिटी में आपको बारह के बजाय अट्ठारह मंथ की वैलिडिटी है। लिमिटेड टाइम के लिए ये ऑफर चल रहा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ये टेक्स्ट बुक ऐप और वेबसाइट दोनों पर इसका लाभ उठा सकते हो, जिसमें सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट हैं, चार सौ सत्तर प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, चाहे आप एससी की तैयारी करते हो, रेलवे, बैंकिंग, डिफेंस, अदर किसी भी स्टेट लेवल गवर्नमेंट एग्जाम के सेम एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित यहाँ पर मॉक टेस्ट अवेलेबल होते हैं। तो जरूर एक मॉक टेस्ट लगेगा। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
उसमें हमने पहला सवाल सात नंबर सवाल लिया है, जिसमें कुछ इस प्रकार से दिया गया है। तो इसको सॉल्व किस प्रकार से करना पड़ेगा, मुझे दोनों समीकरण जो दे रखी है, एक समीकरण का तो मान तेरह दे रखा है, दूसरे का मान पूछा है, तो दूसरे को बराबर मैं x मान लेता हूँ। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, दोनों समीकरण का स्क्वायर करना है। लेफ्ट साइड भी करोगे आप स्क्वायर तो राइट साइड भी करना पड़ेगा इस प्रकार से। तो देखो इसको समीकरण का स्क्वायर करते हैं, पहली समीकरण का करोगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा, फिर एक सौ चौवालीस आएगा, इसके साथ में कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा, फिर टू इंटू पाँच इंटू बारह, फिर एक साइन थीटा आएगा, एक कॉस थीटा आएगा, इस प्रकार से आ जाएगा, बराबर वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा। दूसरी समीकरण का स्क्वायर करते हो तो क्या आएगा, पहले देखो पाँच कॉस स्क्वायर है तो हम कहेंगे पच्चीस अब की बार कॉस स्क्वायर थीटा आ चुका है, एक सौ चौवालीस क्या आ जाएगा, ये आपका साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा, उसके बाद में माइनस टू पाँच बारह साइन थीटा कॉस थीटा इस प्रकार से आ जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब ये वाली टर्म्स आपस में जब हम इनको जोड़ते हैं तो ये कट जाएगी, कट जाएगी, जोड़ा हमने तो ये कट चुकी है। अब बाकी क्या मान आया, जोड़ने की बात कर रहे हैं तो देखो यहाँ पर 25 है और ये आपस में जुड़ के 25 कॉमन आ जाएगा, तो सबसे पहले 25 कॉमन लोगे, अंदर क्या बचेगा, एक तो बचेगा साइन स्क्वायर थीटा बचेगा और एक कोस स्क्वायर थीटा बनेगा। फिर एक सौ चौवालीस कॉमन आया बाकी दो टर्म्स में से, इसमें से और इसमें से, अंदर क्या बचा, साइन स्क्वायर थीटा बचा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा बचा।
उसके बाद में बात करें राइट साइड की तो 169 प्लस एक्स स्क्वायर हो चुका है। अब देखो इसका मान sine square theta plus cos square theta का मान वन होता है तो 25 बच चुका है, ये एक बच चुका है, बराबर 169 प्लस एक्स स्क्वायर हो चुका है। अब लेफ्ट साइड में यदि जोड़ते हैं तो इनका मान 169 आता है, बराबर 169 बराबर प्लस एक्स स्क्वायर है। तो देखो 169 से 169 घट जाएगा, एक्स स्क्वायर का मान कितना आ जाएगा आपके पास, जीरो आ जाएगा, ठीक है। एक्स स्क्वायर का मान कितना आ चुका है, जीरो आ चुका है, तो एक्स का मान भी कितना आ जाएगा, जीरो आएगा। यदि एक्स स्क्वायर का मान जीरो है तो एक्स का मान भी जीरो आएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। इस प्रकार से अगली बार आप करो तो आपको ये वाला भाग करने की जरूरत नहीं है, ये केवल आप ध्यान रखिए दिमाग में कि टू कॉस स्क्वायर वाला भाग आएगा जो आपस में कट जाएंगे, केवल ये वाले भाग बचेंगे, तो इनको आप जोड़ लो घटा लो, इस प्रकार से करना है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर अट्ठारह की बात करते हैं। टेन पंद्रह बराबर इतना दे रखा है आपको, ठीक है, बाद में फिर इसका मान निकालना है। तो सबसे पहली बात है कि मेरे पास यदि टेन पंद्रह है, मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, तो मुझे पता है कि नब्बे माइनस कर दो, कोट के रूप में लिखना है, तो यदि आप पंद्रह दे रखा है टेन में तो कोट के अंदर नब्बे में से पंद्रह घटाओगे तो पिचहत्तर लिख दो, और यदि कोट आपको पंद्रह दे रखा है तो मैं टेन पिचहत्तर लिख सकता हूँ, इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब अपने सवाल को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो कोट पिचहत्तर दे रखा है यहाँ पर, तो मैं क्या करूँगा, इसको टेन में चेंज करता हूँ, तो पिचहत्तर दे रखा है तो टेन पंद्रह हो जाएगा। तो पहले भाग की बात करें, एक टेन पंद्रह पहले से था, एक और आ चुका है, तो टेन स्क्वायर पंद्रह हो चुका है। अब आगे बात करते हैं, देखो यहाँ पर टेन पिचहत्तर को यदि मैं चेंज करता हूँ, टेन पिचहत्तर का मान कितना दे रखा है, टेन पिचहत्तर का मान कोट पंद्रह दे रखा है, तो ये कोट पंद्रह रख दोगे आप, एक कोट पंद्रह पहले से, तो ये कोट स्क्वायर पंद्रह हो जाएगा। तो इस प्रकार से आ चुका है आपके पास मान। अब देखो, अब देखो क्या है, ये दोनों मान क्या है आपस में बराबर है, ठीक है। किस किस का मान बराबर है, टेन पंद्रह का बराबर है, टेन पिचहत्तर के बराबर है, टेन पंद्रह का कोट पिचहत्तर के बराबर है, इस प्रकार से बराबर है। अब देखो एक चीज़ आप ये देखिए, यदि टेन पंद्रह का मान आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, टू माइनस अंडर थ्री दे रखा है, दे रखा है, तो कोट पंद्रह का मान क्या हो जाएगा, ये आपका कॉन्जुगेट हो जाएगा इसका, यानी कि माइनस की जगह केवल प्लस आ जाएगा। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि देखो ऐसा क्यों होगा, क्योंकि आप टेन को लिखोगे, यदि टेन को क्या रख सकते हो आप, कोट में लिख सकते हो, कोट पंद्रह इस प्रकार से लिख सकते हो, टू माइनस अंडर थ्री आ जाएगा। फिर यदि आप उल्टा करते हो तो ये आपका कोट पंद्रह बराबर हो जाएगा वन बटे टू माइनस अंडर थ्री हो जाएगा। फिर आप ना इसके विपरीत साइन से मल्टीप्लाई करते हो, इतना प्लस इतना, इस प्रकार से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर तो आ जाएगा टू प्लस अंडर थ्री और नीचे चार माइनस तीन बराबर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो आप आगे से ये चीज़ ध्यान रखिए। इस सारे को तो हम मैं वापस से मिटो देता हूँ।
आगे से आप ध्यान रखिए, क्या ध्यान रखेंगे, यदि टेन का मान इतना दे रखा है तो कोट का मान कितना हो जाएगा, टेन का मान यदि इतना दे रखा है तो कोट का मान कितना हो जाएगा, टू प्लस यानी कि माइनस की जगह केवल प्लस आ जाएगा। ये होगा कब, जब इसका स्क्वायर यानी इसको ए मानते हैं और इसको बी मानते हैं तो इन दोनों के स्क्वायर का अंतर जब वन आता है तब ऐसा होगा, दोनों के स्क्वायर का अंतर वन आता है तब ऐसा होगा। अब आपको कोट पंद्रह का मान भी पता चल चुका है और टेन पंद्रह का मान भी पता चल चुका है। मान रखिए आप यहाँ पर टू माइनस अंडर थ्री का होल स्क्वायर हो चुका है और ये आपका टू प्लस अंडर थ्री का होल स्क्वायर हो चुका है। दोनों साइड स्क्वायर करोगे तो एक तो चार आएगा, एक आपका तीन हो जाएगा और एक माइनस वाली टर्म्स आएगी, क्या हो जाएगा, फोर अंडर थ्री आएगा। इसी प्रकार से दूसरे को यदि आप ओपन करते हो तो कितना आता है, चार आता है, तीन आता है और प्लस चार अंडर थ्री आता है, इतना आता है। ये वाला भाग कट जाएगा आपस में, चार दो बार और तीन दो बार है तो ये कितना हो जाएगा, सात, सात दूनी चौदह हो जाएगा, चौदह आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, चार आ जाएगा। बात करते हैं सवाल नंबर उन्नीस की, sine theta plus cos theta बराबर इतना दे रखा है, इसका मान निकालना है। वापस से वही करना है, इसको बराबर आप x मान लो, दोनों का साइड स्क्वायर करना है दोनों इक्वेशन का और फिर जोड़ना है। तो पहली इक्वेशन का जब स्क्वायर करते हैं, अब देखो हमने पहले सवाल में कर लिया है, यहाँ पर हम थोड़ा छोटा मेथड करेंगे, कुछ चीज़ों को नहीं लिखेंगे, उनको मन के अंदर सॉल्व करेंगे। तो देखो दोनों साइड यदि मैं स्क्वायर करता हूँ तो क्या आएगा, पहली स्क्वायर यदि यहाँ पर ये तो लिख देता हूँ, इसका भी स्क्वायर किया और पूरे का इसका भी स्क्वायर किया, तो इसका स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा, ठीक है, ये आपका कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा। और जो तीसरा पद आया था वो एक बार हम नहीं लिख रहे हैं क्योंकि वो दोनों का स्क्वायर करोगे तो कट जाएगा, सात बटे चार लिख दोगे। दूसरी समीकरण का स्क्वायर करते हो तो ये आपका साइन स्क्वायर थीटा आएगा, फिर आपका कॉस स्क्वायर थीटा आएगा इस प्रकार से, और यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा आएगा और ये आपका एक्स स्क्वायर आएगा। अब यदि आप दोनों को जोड़ते हो तो देखो पहले ही कर लो इसका मान, इसका मान कितना होता है वन होता है और इसका मान भी कितना होता है वन होता है, तो जोड़ने से पहले भी हम वन रख सकते हैं या जोड़ने के बाद, तो वन वन हो चुका है इन दोनों का मान। तो अब यदि आप जोड़ते हो लेफ्ट साइड और राइट साइड तो वन प्लस वन इधर तो दो हो जाएगा, इधर आपका सात बटे चार प्लस एक्स स्क्वायर आ जाएगा। सरल करोगे तो दो बराबर सात बटे चार हो चुका है प्लस एक्स स्क्वायर हो चुका है। और ज़्यादा सॉल्व करोगे तो दो माइनस सात बटे चार हो जाता है बराबर एक्स स्क्वायर हो गया। सरल करो, एक्स का मान यदि आप निकालते हो तो एक्स स्क्वायर का मान तो मेरे पास कितना आ जाएगा, एक बटे चार आ जाएगा, तो यहाँ से एक्स का मान आपका एक बटे दो आ जाएगा। कितना आ चुका है, एक बटे दो आ चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा।
तो देखो हमने यहाँ पर कैलकुलेशन को कम कर लिया है, बस यही होता है, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करते हैं तो वो मेथड क्या होता जाता है, शॉर्ट होता जाता है। और यही शॉर्ट मेथड या शॉर्ट ट्रिक जिसको कहते हो आप, तो वो बार बार प्रैक्टिस से आता है। यदि आप कहो कि मेरे को डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक बता दो तो ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है। पहले आप पूरे मेथड को बेसिक से कीजिए, धीरे धीरे छोटा होता जाएगा और आप सीख जाएंगे शॉर्ट ट्रिक्स। यदि आप डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक्स का यदि सीखना चाहते हैं तो फिर आप एग्जाम में क्या थोड़ा सा भी यदि सवाल घूमा तो आप उसमें गलती कर सकते हैं। तो ये हो चुका है हमारा ऑप्शन नंबर एक। आगे बात करते हैं सवाल नंबर 26 की। एक आदमी क्रय मूल्य से 4% हानि पर फूल बेचता है, परंतु 25 ग्राम के बाट के स्थान पर 20 ग्राम के बाट का उपयोग करता है, तो उसे हानि, उसे होने वाला प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। तो देखो 4% हानि पर फूल बेचता है, कहने का मतलब है यदि 100 की चीज़ है तो वो कितने में बेच रहा है, उसको 96 में बेच रहा है, ठीक है। एक चीज़ तो ये हो चुकी है। अब देखो हम क्या करेंगे, या जो एक तो हमें क्या दे रखा है कि ये पैसे वाला दे रखा है कि 4% की हानि हुई है, एक बाट वाला दे रखा है, तो दोनों से हम अलग अलग निकाल लेंगे कितने परसेंट की हानि हुई है, कितने परसेंट का लाभ हुआ है, तो उस प्रकार से कर लेंगे। तो देखो पहले से हमें पता चल चुका है क्या हो चुका है, 4% की हानि हो चुकी है, एक चीज़ पता चल चुकी है। दूसरे की यदि बात करते हैं, 100 से 96 में बेचा, 4% की हानि दे रखी है उसने। दूसरा बात करते हैं 25 ग्राम के बाट की जगह वो 20 ग्राम के बाट का यूज कर रहा है। तो जब ऐसी बात कहा जाए कि वो बाट की, जब भी वेट की बात की जाए तो इसमें क्या होता है, जो प्रॉफिट होता है वो वेट का उल्टा होता है, वेट का व्युत्क्रम के बराबर होता है। यानी कि वेट आपको व्युत्क्रम के बराबर होता है, इसका मतलब क्या है, यदि वेट का रेशियो आपको 25 ग्राम से 20 ग्राम दे रखा है, यानी 25 ग्राम की चीज़ को वो 20 ग्राम में तोल रहा है, तो आप उल्टा कर दोगे प्रॉफिट के लिए। प्रॉफिट के लिए हम क्या करेंगे, इसको उल्टा कर देंगे, यानी 20 ग्राम की जो चीज़ है, यानी कि 20 रुपए की चीज़ को वो 25 रुपए में बेच रहा है। कहने का मतलब ये है। अब यहाँ से आप प्रॉफिट निकाल दोगे कितना हो जाएगा, यहाँ देखते हैं तो 5 का प्रॉफिट आता है, यानी कि पाँच बट्टे बीस करोगे, पाँच बट्टे बीस करोगे इंटू सौ करोगे, कितना आ जाएगा, ये एक से पाँच आ जाएगा, पाँच पाँच पच्चीस परसेंट आ जाएगा। तो ये आपका कितना आ चुका है, यहाँ से पच्चीस परसेंट आ चुका है मेरा प्रॉफिट, ठीक है। अब देखो एक तो आपको 4 हानि दे रखी है, एक पच्चीस परसेंट दे रखा है, टोटल प्रॉफिट निकालना है तो हम कंपाउंड फॉर्मूला लगा सकते हैं कि पच्चीस परसेंट का तो मुझे हुआ है लाभ, 4 की हानि हुई है, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, सौ बटे सौ करोगे तो यहाँ से मेरा मान 100 से 100 कट जाएगा और 4 घटाओगे, ये घटाओगे तो कितना आ जाएगा, बीस परसेंट आ जाएगा, बीस परसेंट आ जाएगा। तो एक तरीका तो ये है कि आप दोनों को अलग अलग निकाल लो, जो भी जितना भी आपको दे रखा है जैसे पैसों का दे रखा है और यदि वो यहाँ पर ग्राम को इतने ग्राम में कम बेचता है, और यदि बाई चांस कहता कि भाई खरीदते टाइम भी वो ऐसा करता है कि 100 ग्राम के बाट की बजाय इतना ज़्यादा ले लेता है, तो उसको भी आप अलग से कैलकुलेट कर लो और लास्ट में तीनों परसेंटेज को आप जोड़ सकते हो अलग अलग, कितना लाभ हुआ कितना हानि हुआ उनको आपस में जोड़ सकते हो। तो एक तरीका तो ये है, ठीक है। दूसरे तरीके की हम जब बात करते हैं तो थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। क्या है कि 100 की चीज़ को कितने में बेच रहा है वो, 100 की चीज़ को बेच रहा है 96 के अंदर बेच रहा है। अब यदि बात करते हैं 25 ग्राम के बाट की बजाय वो क्या कर रहा है, 20 ग्राम के बाट का यूज़ कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है, 25 ग्राम के बाट की बजाय वो 20 ग्राम का बाट यूज कर रहा है, ठीक है। यानी कि 25 ग्राम का, 25 ग्राम जो चीज़ थी, ठीक है, वो दे कितनी रहा है, वो केवल 20 ग्राम ही चीज़ दे रहा है, ठीक है, 20 ग्राम चीज़ दे रहा है और पैसे कितने का ले रहा है, 25 ग्राम का ले रहा है। पैसे कितना का ले रहा है, 25 ग्राम का ले रहा है, ठीक है। तो आप क्या करो, पीस लिख दो, यानी कि जो प्रॉफिट का रेशियो था, प्रॉफिट उल्टा कर देते हैं हम 20 से, यानी कि 20 की चीज़ को, चीज़ तो 20 रुपए की है क्योंकि वो 25 ग्राम का तो कह रहा है केवल, दे कितना रहा है, 20 ग्राम दे रहा है, तो यानी कि 20 ग्राम का क्रय मूल्य, ठीक है, कितने में बेच रहा है वो, 25 ग्राम के क्रय मूल्य में बेच रहा है। तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, इन दोनों को एक बार यहाँ से काट लेते हैं, इसको कितना आएगा ये 25 को यदि आप इससे काटते हो तो ये आपका 4 बार जाएगा, तो इधर आपका कितना आ चुका है और कुछ कट रहा है, 4 से भी ये कट जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी चार एकम चार और चार चौक सोलह, चार चौक चौदह हो चुका है, इधर चौदह हो चुका है। तो ये कितना हो चुका है आपका, एक तो 25 से ये गया 4 बार गया, और 4 से यदि काटते हो आप तो 4 दूनी आया यहाँ पर, 4 दूनी 8 और 4 चौक सोलह, तो 24 से अब यदि इधर मल्टीप्लाई करते हो तो केवल 20 बचा है और 1 बचा है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई 20 हो जाएगा। इधर देखते हो तो 24 बचा है, तो आप कितने का लाभ हुआ है, उसको 4 का लाभ हुआ है, तो चार बटे बीस करोगे इंटू सौ करोगे तो कितना आ जाएगा, ये आप इससे काटते हो तो 5 आ जाएगा, ये 20% आएगा। इस प्रकार से भी आप देख सकते हो कि वो क्या कह रहा था, 25 ग्राम का तो केवल कह रहा है, ठीक है, 25 ग्राम के बजाय कितने का बाट यूज कर रहा है, 20 ग्राम का, यानी 25 ग्राम कहकर वो 20 ग्राम दे रहा है, तो 20 ग्राम का क्रय मूल्य तो 20 रुपए है, और पच्चीस बीस ग्राम को कितने में बेच रहा है वो, 25 ग्राम में, यानी 25 ग्राम के मूल्य में बेच रहा है।
ठीक है, इस प्रकार से यानी बीस रुपए की चीज को वो पच्चीस में बेच रहा है। या फिर आप सिंपल ध्यान रखें कि वेट से जो रेशियो होता है, कीमत का रेशियो होता है, वो उल्टा हो जाता है। यदि यहाँ पर बीस पच्चीस बीस का दे रखा है तो कीमत का रेशियो बीस पच्चीस का हो जाएगा, बस इतना ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं सवाल नंबर इकतीस की। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात दो अनुपात एक दे रखा है। आयत के परिमाप और क्षेत्रफल के संख्या मानों का अनुपात इतना दे रखा है। ठीक है, तो हमारे पास देखो अनुपात दे रखा है आयत की लंबाई और चौड़ाई का, तो हमने मान लिया मेरी लंबाई इतनी है और चौड़ाई कितनी है एक्स, इस प्रकार से हो जाएगी। अब आयत का परिमाप की यदि बात करते हैं, पी से लिख देंगे और क्षेत्रफल को ए से लिख देंगे। तो परिमाप निकालिए आप कितना होता है आयत का, तो ये होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, इतना हो जाएगा। यदि क्षेत्रफल की बात करते हैं तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, यानी टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं तो ये आपका three x into six x, six x हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स हो जाएगा, और इधर टू एक्स स्क्वायर है, ये हो चुका है। तो और ये किसके बराबर है, तीन अनुपात चार के बराबर। थोड़ा सा इनको इस प्रकार से लिख देते हैं, एक्स से तो देखो एक्स कट जाएगा, एक्स से तो एक्स कट जाएगा, कट गया। अब आप यदि बात करते हो कि ऐसे लिख दो छः बटे टू एक्स बराबर किसके दे रखा है, तीन बटे चार के बराबर दे रखा है। यदि आप इनको अब सॉल्व करोगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, यहाँ से आपका कितना आ चुका है, ये चौबीस आ चुका है, और ये आपका कितना हो चुका है, सिक्स एक्स हो चुका है। तो एक्स का यदि मान निकालते हो तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। एक्स का मान कितना आ चुका है, चार आ चुका है। लंबाई कितनी थी हमारी, टू एक्स थी, तो चार यदि रखते हो तो कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। चौड़ाई की बात करते हो तो चार हो जाएगी। तो लंबाई आठ हो चुकी है, चौड़ाई चार हो चुकी है, लंबाई पूछी गई है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर बत्तीस की बात करते हैं, एक संख्या के तीन परसेंट और दूसरी संख्या के दो परसेंट का योग। मान लिया कि पहली संख्या x है और दूसरी संख्या y है, तो x का तीन परसेंट कितना हो जाएगा, तो हम कहेंगे x इंटू थ्री एक्स हो गया, x का तीन परसेंट हो चुका है ये। उसके बाद में y का दो परसेंट निकालना है आपको, y का दो परसेंट इस प्रकार से कर दिया है, y का y डॉट टू परसेंट इस प्रकार से लिख दो। उसके बाद में बात करते हैं कि ये किसके बराबर है, पहली संख्या के यानी x के तीन परसेंट प्लस दूसरी संख्या के पाँच परसेंट यानी y के पाँच परसेंट के योग के तीन बटे चार के बराबर है, इस प्रकार से कह रहा है वो। अब देखो परसेंटेज हर टर्म्स में से, तो यहाँ से कॉमन आके कट जाएगा और इधर से भी कॉमन आके कट जाएगा परसेंटेज का साइन। यहाँ क्या बचा, थ्री एक्स बचा है, उसके बाद में टू वाई बचा है। राइट साइड की बात करते हैं तो एक आपके पास थ्री एक्स बचा है, एक फाइव वाई बचा है, ठीक है, इस प्रकार से बचा है। इंटू कितना है, तीन बटे चार है।
अब मैं ये क्या करता हूँ कि जो ये चार है इसको उधर ले जाता हूँ, तो चार को उधर ले गया तो चार इससे यदि मल्टीप्लाई होगा, पहले तो लिख देते हैं इस प्रकार से टू वाई बराबर ये, ये आपका हो चुका है three into three x plus five y, ये हो चुका है। अब देखो इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आपका बारह एक्स आ चुका है, ये आठ वाई आ चुका है। इनको करोगे तो ये नौ एक्स हो जाएगा, ये पंद्रह वाई हो जाएगा, इतना हो चुका है। अब एक्स एक्स को एक साइड लिया हो तो इधर थ्री एक्स हो जाएगा, वाई को उधर ले जाओ तो ये आपका सात वाई हो जाएगा। सरल करेंगे तो हमारे पास एक्स बटे वाई निकालना था हमें, कितना हो जाएगा, ये आपका सात बटे तीन हो जाएगा, सात बटे तीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो आ जाएगा। सवाल नंबर पैंतीस, एक रेलगाड़ी उन दो व्यक्तियों को क्रमशः दस सेकंड और आठ सेकंड में पार करती है जो क्रमशः चार मीटर प्रति सेकंड और दस मीटर प्रति सेकंड की चाल से विपरीत दिशा में चल रहे हैं। ठीक है, विपरीत दिशा में चल रहे हैं। तो देखो पहले जो पहली वाली चाल है कितनी हो जाएगी जब पहले व्यक्ति को रेलगाड़ी पार कर रही है, यानी कि रेलगाड़ी इस डायरेक्शन में चल रही है तो व्यक्ति इस डायरेक्शन में चल रहा है। जब विपरीत डायरेक्शन की बात आती है तो दोनों चाल जुड़ जाती है। यदि रेलगाड़ी की चाल x थी और इसकी चाल चार है तो कितनी हो जाएगी, पहले व्यक्ति की चाल x plus चार हो जाएगी। दूसरे की बात करते हैं तो x plus दस हो जाएगी। इस प्रकार से हो चुके हैं। अब देखो आपको दूरी तो बराबर है, समय का अनुपात क्या दे रखा है, दस अनुपात आठ दे रखा है। समय का अनुपात कितना दे रखा है, दस अनुपात आठ दे रखा है। तो चाल का अनुपात क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा, यानी कि आठ अनुपात दस हो जाएगा, आठ अनुपात दस हो जाएगा। सरल करोगे तो चार अनुपात पाँच हो जाएगा, यानी कि ये चाल चार हो गई है, ये पाँच हो चुकी है, इस अनुपात में हो चुकी हो चुकी है इस अनुपात में, यानी कि ये चार हो चुकी है, ये पाँच हो चुकी है। अब आपको निकालना रेलगाड़ी की रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करनी है। तो इनका अनुपात हमारे पास आ चुका है चार अनुपात पाँच है, ये इसके बराबर है, तो बराबर बीच में साइन लगा दिया है। क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो आप, तो ऊपर कितना हो जाएगा, ये पाँच एक्स प्लस बीस हो जाएगा और इधर हो जाएगा आपका चार एक्स प्लस चालीस हो जाएगा। एक्स वालों को एक साइड लाओगे तो इधर एक्स हो जाएगा, इधर बीस के बराबर आ जाएगा। तो एक्स का मान मेरे पास बीस आ चुका है। रेलगाड़ी की चाल हमारी एक्स थी, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। बात करते हैं सवाल नंबर इकतालीस की। एक कक्षा में साठ छात्र थे, उनमें से लड़कियां और लड़कों की संख्या का अनुपात पाँच अनुपात सात है, यानी टोटल साठ लोग हैं, अनुपात पाँच अनुपात सात है। इसका मतलब क्या है, जब आप साठ के अंदर हमें क्या है, दोनों को यदि टोटल करते हो तो कितना आ जाएगा, दोनों का टोटल करने पे बारह आता है, बारह की वैल्यू कितनी हो गई, साठ हो गई, तो एक की वैल्यू कितनी हो चुकी है, पाँच हो चुकी है, यानी कि पाँच की वैल्यू कितनी हो गई।
पाँच की वैल्यू पच्चीस हो चुकी है, पाँच की वैल्यू पच्चीस हो चुकी है और सात की वैल्यू कितनी हो चुकी है, सात पाँच पैंतीस हो चुकी है। अब यदि पांच लड़के कक्षा से निकाल दिए जाते हैं, ये किसका अनुपात था, गर्ल्स एंड बॉयज़ का। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए जिससे गलती होने की संभावना कम रहेगी। यहाँ पर जी लिख दो, यहाँ पर बी लिख दो, यानी गर्ल्स बॉयज़। तो ये हो चुकी है। अब पांच लड़कों को कक्षा से निकाल दिया जाता है, यानी कि जो पैंतीस है उसमें से पाँच आप माइनस कर दो तो ये आपका तीस हो जाएगा, ये पच्चीस का पच्चीस है। तो नया अनुपात क्या आ जाएगा, पाँच अनुपात छः बन चुका है। नया अनुपात क्या बन चुका है, पाँच अनुपात छः बन चुका है। अब पूछा किसका गया है, लड़कों और लड़कियों का, ये ध्यान रखना आप। यहाँ पर भी एक अनुपात दे रखा है और यहाँ पर भी दोनों सेम है, बस ये पूछा गया है लड़कों और लड़कियों का, तो हमें पहले लड़कों का रखना है बाद में लड़कियों का रखना है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर एक हो चुका है। आगे बात करते हैं सवाल नंबर इक्यावन की। चौंसठ सेंटीमीटर परिमाप वाले एक त्रिभुज की अंतः त्रिज्या आपको इतनी दे रखी है, तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल बताना है। अब देखो, कोई भी यदि त्रिभुज होता है तो उसमें अंतः त्रिज्या का फॉर्मूला क्या होता है। अंतः त्रिज्या का मतलब है कि त्रिभुज के अंदर एक अंतर्वर्त बना है तो उसकी त्रिज्या बताइए, ये अंतः त्रिज्या हो चुकी है। तो अंतः त्रिज्या क्या होती है, त्रिभुज का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज का अर्ध परिमाप। क्या अर्ध परिमाप, किसका, त्रिभुज की बात चल रही है, त्रिभुज का अर्ध परिमाप। अब देखो त्रिभुज का क्षेत्रफल हमसे पूछा गया है तो इसको हम x मान लेते हैं। अंतः त्रिज्या आपको आठ दे रखी है और परिमाप आपको चौंसठ दे रखा है, तो आधा करोगे तो कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा अर्ध परिमाप। तो यहाँ से आप यदि x का मान निकालते हो तो बत्तीस आठ कितना हो जाएगा, आठ दूनी सोलह इकाई हासिल दो सौ छप्पन हो जाएगा। ये आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर चौंसठ की बात करते हैं। दो संख्याओं का एचसीएफ और एलसीएम आपको इतना दे रखा है, उनका योग बताना है। एचसीएफ और एलसीएम, तो एचसीएफ को मैं x मान लेता हूँ, ठीक है। तो मेरी संख्याएं क्या हो जाएगी, पहली संख्या हो जाएगी ए एक्स और दूसरी संख्या हो जाएगी बी एक्स। एक्स ऐसी चीज है कि जो दोनों के अंदर कॉमन और उसी को हम एचसीएफ कहते हैं, ठीक है। अब H C F into L C M यानी दो संख्याओं का गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है। ये आपको इतना दे रखा है, ये एचसीएफ इतना दे रखा है, एलसीएम इतना दे रखा है, ओके। तो देखिए क्या चीज है कि दो संख्याओं का गुणनफल यानी कि प्रथम संख्या इंटू द्वितीय संख्या का गुणनफल आपको किसके बराबर होता है, हम कहते हैं एलसीएम इंटू एचसीएफ के बराबर होता है। पहली संख्या आपको ए एक्स दे रखी है, दूसरी संख्या आपको बी एक्स दे रखी है। 160 रखोगे यहाँ पर और यहाँ पर 8 रखोगे, ये आपका हो चुका है ए एक्स स्क्वायर हो चुका है। और इधर बात करते हैं जीरो और इतना हो चुका है, और 16 को यदि आप इससे मल्टीप्लाई करते हो सोलह को आप यदि इससे मल्टीप्लाई करते हो तो कितना हो जाएगा, ये आपका सोलह आठ कितना होता है, तो आठ छः अड़तालीस का आठ, चार आई हासिल, आठ और चार बारह, एक सौ अट्ठाईस और इतना हो चुका है, ये हो चुका है। X का मान यदि आप रखते हो यहाँ पर, x का मान कितना दे रखा है हमें, आठ दे रखा है, क्योंकि एच सी एफ कितना है, आठ है, तो x का मान यदि आठ है, आठ चौंसठ रखोगे, देखो हमें ये करने की भी ज़रूरत नहीं थी, हमें केवल एलसीएम दे रखा था, एलसीएम दे रखा था, ये आपका ए आ चुका है, बी आ चुका है, एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर का मान यदि आप रखते हो तो यहाँ पर चौंसठ रख दोगे बराबर एक सौ साठ दे रखा है इंटू आठ दे रखा है, तो आप यदि आठ से काटते हो तो ये आठ बार जाएगा और आठ से इसको काटोगे तो ये बीस बार जाएगा। तो ए बी ए बी का मल्टीप्लिकेशन किसके बराबर आ चुका है, बीस के बराबर आ चुका है। ये हमें एक चीज़ पता चल चुकी है। दूसरा, यदि मैं ए बी का गुणनफल बराबर बीस के दे रखा है, मेरे से योग पूछा गया है इन दोनों संख्याओं का, इन दोनों संख्याओं का योग बताना है हमें। तो देखो आपके पास गुणनफल आ चुका है, योग की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, A x plus B x हो जाता है यदि दोनों संख्याओं का योग करते हैं। एक्स कॉमन लेते हैं तो A B A plus B बराबर A plus B into x बराबर हो जाएगा, ये हो चुका है, इसका मान हमें निकालना है। एक्स की वैल्यू कितनी है, आठ रख दोगे आप, यानी कि ए प्लस बी बराबर कितना हो चुका है ये हमें बताना है। अब देखो दो संख्याओं का गुणनफल किसके बराबर है, बीस के बराबर है, ए और बी का, और ए प्लस बी का योग हमें बताना है, ए प्लस बी इस पूरे का योग बताना है, इसका मान बताना है। तो क्या करोगे आप, बीस के टुकड़े करने पड़ेंगे आपको, क्या क्या हो सकते हैं, या तो देखो बीस और एक हो सकते हैं, ठीक है, बीस या एक हो सकते हैं, दोनों का मल्टीप्लिकेशन, या फिर टुकड़े क्या हो सकते हैं आपका दस और दस को कितने से मल्टीप्लाई करोगे, दो से, या फिर कितना हो सकता है पाँच इंटू चार हो सकता है, ये टुकड़े हो सकते हैं। तो ये वाला क्यों नहीं होगा कि जो टुकड़े होने चाहिए वो सहभाज्य टुकड़े होने चाहिए, ऐसे टुकड़े जिसमें से आपस में कॉमन कुछ भी नहीं आता है। तो यहाँ पर कॉमन आ रहा है इसलिए ये टुकड़ा नहीं हो सकता हमारा, ठीक है। बाकी यदि आप ए का मान बीस रखते हो और बी का मान वन रखते हो तो आप देखोगे ये इक्कीस हो जाएगा और आठ से मल्टीप्लाई करोगे तो बड़ी संख्या आएगी जो आपको ऑप्शन में नहीं मिल रही है। फिर आप पाँच और चार रख के देख लो, जब ये रखते हो आप ए का मान पाँच और बी का मान चार रखते हो, आठ रखोगे इस प्रकार से ये नौ इंटू आठ बराबर बहत्तर हो जाएगा। इस प्रकार से आप सोचना पड़ेगा, ये आपको डायरेक्ट नहीं होगा, हमें ऑप्शन का सहारा लेना पड़ेगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। बात करते हैं सवाल नंबर अड़सठ की। एक विक्रेता छः सौ रुपये में तीन सौ आम खरीदता है, उनमें से कुछ आम सड़ गए, फेंक दिए गए। उसने शेष बचे आमों को तीन प्रति आम की दर से बेचा और दो सौ दस रुपये का लाभ कमाया। फेंके गए आमों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए।
देखो उसने कितने रुपए में खरीदे टोटल आम, छः सौ रुपये को खर्च करके उसने आम खरीदे हैं, जितने भी खरीदे छः सौ रुपये खर्च करके उसने क्या है, आम खरीदे हैं। उसके बाद दो सौ दस रुपये का लाभ कमाया। इसका मतलब उसने कितने में बेचे हैं कुल टोटल, ये आपका आठ सौ दस रुपये में बेचा है। आठ सौ दस रुपये कुल टोटल उसने बेचा है, तो दो सौ दस रुपये का उसने लाभ कमाया है। अब वो कह रहा है कि एक आम को उसने तीन रुपये प्रति दर के हिसाब से बेचा है। अब देखो टोटल आठ सौ दस है, आठ सौ दस है, तो यदि मैं इसको भाग देता हूँ तो कितना आ जाता है, यदि तीन से भाग देता हूँ तो एक आम की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास, एक आम का एसपी यानी विक्रय मूल्य आ जाएगा, एक आम एसपी आ जाएगा। कितना आ जाएगा, आप तीन का भाग दोगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा, तीन सात इक्कीस हो जाएगा, दो सौ सत्तर हो जाएगा। एक आम का विक्रय मूल्य आ चुका है। तो एक आम का विक्रय मूल्य नहीं, ये एक आम का विक्रय मूल्य तो आपको दिया गया है, बेचे गए आमों की संख्या आ जाएगी, यानी बेचे गए आम कितने आ चुके हैं, दो सौ सत्तर हो चुके हैं। खरीदे गए आम कितने थे, टोटल आम कितने खरीदे थे, तीन सौ खरीदे थे। तो आम खराब कितने हो गए, दो सौ सत्तर उसने बेचे हैं, तीन सौ खरीदे थे, यानी कि तीस आम खराब हो चुके हैं। तो आप लिख दो कि खराब आम क्या है, जो सड़ चुके हैं, सड़ गए कितने हो गए, यानी कि स्टार्टिंग में उसने तीन सौ आम खरीदे, उसमें से दो सौ सत्तर हमने बेच दिए, यानी कि तीस आम सड़ चुके थे। ये हो चुका है, तीस आम सड़ चुके थे। अब आपको देखो तीस नहीं दिया गया है, या तो वो आपसे तीस भी पूछ सकता था कितने आम सड़ चुके थे, ये पूछ सकता था, मगर उसने परसेंटेज में पूछा गया तो हमारे कितने आम सड़े हैं, तीस सड़ चुके हैं। स्टार्टिंग में कितने थे, तीन सौ थे, ठीक है। तो कितना परसेंट सड़ चुका है, तीन सौ का तीस निकालोगे तो कितना आ जाएगा, ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, तीन का भाग दोगे तो दस परसेंट आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा आपका। सवाल नंबर चौहत्तर की बात करते हैं। इनमें से कौन सी संख्या नौ बटे दो और इनके बीच में आने वाली परिमेय संख्या है? तो सबसे पहली बात, परिमेय संख्या क्या होती है, इंग्लिश में रैशनल नंबर कहते हैं, जिनको हम पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो बात करते हैं कि जो सभी ऑप्शन है, सबसे पहली बात तो वो सभी के सभी परिमेय नंबर्स है, क्योंकि जो भी दशमलव में दिया है उसको हम परिमेय के रूप में किस प्रकार से लिख सकते हैं। मैंने दशमलव हटाई और नीचे दो जीरो लिख दी, तो ये पी बटे क्यू रूप बन चुका है, पी बटे क्यू रूप बन चुका है, तो मैं कह सकता हूँ ये मेरी परिमेय संख्या है। इसी प्रकार से आप सभी संख्या को लिख सकते हो, क्योंकि दशमलव हटाओगे नीचे दो जीरो आ जाएगी, तो लिख दोगे तो परिमेय संख्या बन चुकी है सभी की सभी। अब देखो हमारी परिमेय संख्या की बात करें तो सभी की सभी हो चुकी है परिमेय संख्या है। इस प्रकार से लिखा नौ सौ पंद्रह दशमलव हटाई नीचे, ठीक है, पी बटे क्यू रूप बन चुका है, ये हो चुका है।
अब देखो 9.2 और 10.5 के बीच में कौन सी संख्या आएगी, बस आपको ये देखना था, आपको परिमेय का तो पता भी नहीं लगाना था, बस ये देखना था इनके बीच में कौन सी संख्या आएगी। 9.15 है जो कि इससे पहले आएगी। जब तीसरे ऑप्शन की बात करते हैं तो 6 बाद में आएगा। इसी प्रकार से 9.08 है जो वो भी 9.2 से पहले आएगा, तो बीच में इनके एक ही संख्या आएगी जो कि है 9.55। तो बस इस प्रकार से आपको करना था, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा 2 हो चुका है। सवाल नंबर 78 की बात करते हैं। 78 की बात करते हैं, इनका माध्य दे रखा है आपको 20, तो इन सभी संख्याओं का योग क्या हो जाएगा, कितनी संख्याएं हैं 5, तो माध्य को आप 5 से मल्टीप्लाई कर दो, तो इधर यदि जोड़ते हो पांचों संख्याओं को तो 5 तो आपका x के बराबर हो जाएगा। फिर सारे के सारे यदि माइनस को जोड़ते हो तो ये आपका माइनस दस हो जाएगा, 1 2 3 4 को जोड़ोगे तो माइनस दस के बराबर आएगा, ठीक है, ये हो चुका है। और इधर योग कितना था, माध्य दे रखा था, माध्य को 5 से किया तो सभी संख्याओं का योग 100 के बराबर आ चुका है। तो पाँच एक्स की वैल्यू कितनी आ चुकी है, 110 के बराबर आ चुकी है। एक्स की वैल्यू कितनी आ चुकी है, 5 का भाग दोगे तो दो इंटू दो यानी कि 22 के बराबर आ चुका है एक्स का मान। एक्स का मान आपका 22 के बराबर आ चुका है। पहले दो फ्रैक्शनों का माध्य पूछा है, पहले दो फ्रैक्शन क्या है, एक तो एक्स है और एक एक्स माइनस वन है। यदि एक्स की जगह 22 रखते हो तो पहला माध्य 22 हो गया, दूसरा 22 माइनस एक इक्कीस हो चुका है। दोनों का माध्य निकालना है आपको, बटे दो कर दोगे तो कितना हो चुका है, यदि 21 की बात करते हैं तो बयालीस एक ये तैंतालीस हो चुका है, बटे दो से भाग दोगे तो 21.5 आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो चुका है, 4 हो चुका है। सवाल नंबर 83 की बात करते हैं। 70 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी उसकी विपरीत दिशा में चल रहे एक मोटर सवार को 2 सेकंड में पार करती है। 2 सेकंड में, यानी कि 70 की स्पीड से चल रही है और मोटर कार की स्पीड को यदि मैं x मान लेता हूं तो x plus two इस प्रकार से चाल हो चुकी है उसकी। अब बात करते हैं कि मोटर सवार रेलगाड़ी की समान दिशा में चल रहा होता है तो रेलगाड़ी उसको 5 सेकंड में पार करती है। यदि जिस डायरेक्शन में रेलगाड़ी चल रही है उसी डायरेक्शन में मोटर चल रही है तो वो उसको 5 सेकंड में, यानी कि चाल निकालने के लिए रिस्पेक्टिव सापेक्ष चाल निकालने के लिए हम उनको घटाएंगे उनकी चाल को आपस में। अब देखो दूरी तो समान ही है क्योंकि रेलगाड़ी की जो लंबाई है वही तो हमारी दूरी है। तो देखो जो समय का अनुपात कितना दे रखा है आपको, दो पाँच दे रखा है। चाल का अनुपात क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा, यानी पाँच अनुपात दो हो जाएगा। तो 5 ये हो चुका है और 2 ये हो चुका है। अब देखो बराबर इस प्रकार से।
अब यदि हम इसको सरल करते हैं तो क्या आएगा, कितना आएगा हमको देखो पाँच और दो ये निकालना था, अनुपात के अंदर दे रखा है। अब आप इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, ये आपका आ जाएगा 140 प्लस टू एक्स बराबर पाँच सात पैंतीस, पाँच सौ पचास माइनस पाँच एक्स ये आ जाएगा। अब पाँच को इधर लाता हूँ तो मेरा कितना हो जाता है, ये सात एक्स के बराबर हो जाता है, और इसको इधर घटाओगे, पैंतीस में से चौदह घटाओगे इक्कीस आ जाएगा, दो सौ दस के बराबर आ जाएगा। तो x बराबर मेरा कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो x का मान आ चुका है। पूछा क्या गया है, मोटर चाल की चाल पूछी गई है, x थी जो, x का मान तीस आ चुका है। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। सवाल नंबर पिचासी की बात करते हैं, इनका योग करना है। तो देखो इसका मतलब क्या है, यदि मैं पहली मिश्र भिन्न की बात करता हूँ तो मिश्र भिन्न का मतलब क्या होता है कि इस प्रकार से दिया गया तो हम इसको इस रूप में भी लिख सकते हैं, यानी कि 177 प्लस वन बटे फाइव, इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं। तो क्या इसका मतलब क्या, सभी सतहत्तर सात सौ सतहत्तर को अलग करके आप जोड़ लो, चार बार दे रखा है तो कितना हो जाएगा इनका योग, सात सौ सतहत्तर इंटू चार, चार से आप मल्टीप्लाई करते हो तो अट्ठाईस आया, दो आई हासिल, अट्ठाईस और दो तीस, तीन आई हासिल, अट्ठाईस और तीन इकतीस, इनका योग इतना आ जाएगा। अब आपके पास क्या बचा है, केवल भिन्न भिन्न बची है, एक बटे पाँच बचा है, दो बटे पाँच बचा है, तीन बटे पाँच बचा है और चार बटे पाँच ये है। इनका जब एलसीएम लोगे तो नीचे तो पाँच आ जाएगा, ऊपर एक और दो तीन, तीन छः और ये चार दस के बराबर हो चुका है। तो ये आपका आ चुका है दो, तो दोनों का योग कर दो, इकतीस जीरो आठ था एक तो और एक दो था, इन दोनों का योग करोगे तो इकतीस दस हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर चार आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो एक पेपर हमारा कंप्लीट हो चुका है। सेकंड शिफ्ट के पेपर की बात करते हैं। सबसे पहला सवाल हमारे सामने है। अब देखो टेन हम जानते हैं यदि a plus B बराबर नब्बे डिग्री होता है तो टेन ए और टेन बी कि ऐसे दो गुणन दो दो एंगल का योग, दो एंगल का गुणनफल टेन के अंदर वन के बराबर होता है जिनका योग नब्बे के बराबर होता है। ठीक है, इस प्रकार से है। तो देखो यहाँ पर पच्चीस है और यहाँ पर पैंसठ है, इन दोनों का गुणनफल किसके बराबर आ जाएगा, एक के बराबर आ जाएगा। इसी प्रकार से बात करें इसकी और इसकी, इन दोनों का योग पैंतीस और नब्बे का योग किसके बराबर, पैंतीस और पचपन का योग किसके बराबर है, नब्बे के बराबर है, तो इनका मान भी वन आ जाएगा और टेन पैंतालीस का मान वन होता ही है, तो ये आपका वन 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 तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। सवाल नंबर चार की बात करते हैं। छह वर्ष बाद सुनील की आयु कमल से दोगुनी हो जाएगी।
ठीक है, छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? एक तो है सुनील हमारे पास और एक है कमल। सुनील की आयु कमल की आयु की दुगनी हो जाएगी, तो हम कह देते हैं दो अनुपात एक हो चुके हैं इनकी। कितने? छः सालों के बाद। दो वर्ष पहले, यानी कि यहाँ कहीं था, छः साल बाद हो चुकी है ये दो वर्ष पहले। दो वर्ष पहले क्या हुआ? पहले आयु कमल से चार गुनी थी, यानी कि इसकी आयु इसकी आयु की चार गुनी थी, इस प्रकार से है। अब देखो हमें एक बार इसको हटा देते हैं जिससे कि केवल हमें एक ही अनुपात दिखाई दे। अब देखो चार अनुपात एक दे रखा है इधर तो और एक इधर दे रखा है। अब उनकी जो आयु वृद्धि है, छः साल इसकी बढ़ी है, आठ साल इसकी बढ़ी है, आठ साल इसकी बढ़ी है, क्योंकि दो साल पहले से और छः साल अधिक दोनों को यदि जोड़ते हैं तो आठ साल होती है, तो आठ साल इधर बढ़ी है, आठ साल इधर बढ़ी है, यानी कि बराबर बराबर बढ़नी चाहिए, अंतर अब बराबर आना चाहिए। यहाँ पर दो का आ रहा है लेकिन यहाँ पर जीरो का आ रहा है, तो अंतर बराबर करने के लिए आप क्या करोगे? देखो यहाँ पर तो एक ही है इनका अंतर, यहाँ पर अंतर कितना है? तीन है। तो आप क्या करोगे, ऊपर तो एक से मल्टीप्लाई करोगे, उससे कोई मतलब नहीं है, यानी कि अब नया अनुपात एस और के का क्या हो चुका है, ऊपर तो चार अनुपात एक ही रहेगा, मगर जो ये ऊपर तीन आया इससे नीचे मल्टीप्लाई करोगे आप तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, ये छः हो जाएगा और यहाँ पर आपका तीन आ जाएगा। अब अंतर देखते हो तो दोनों साइड बराबर बराबर दो का अंतर है, दो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कितने सालों का अंतर था, छः साल बाद और दो साल पहले, यानी टोटल आठ साल का अंतर था, तो एक की वैल्यू, दो की वैल्यू आठ, एक की वैल्यू चार हो जाएगी। उसने कमल की वर्तमान उम्र पूछी गई है, हमको जो ये अनुपात दिया गया है चार अनुपात एक, ये दो साल पहले का है, तो सबसे पहले तो आप दो साल पहले की वैल्यू निकालोगे, एक की वैल्यू कितनी है, चार है, कमल की चार है, तो देखो ये तो है दो साल पहले की, कितनी चार, अब दो साल बाद यानी कि वर्तमान यहाँ पर होगा, दो साल जोड़ दोगे आप, चार प्लस दो कर दोगे तो कितना हो जाएगा, छः वर्ष हो जाएगा। कमल की आयु छः वर्ष हो चुकी है, ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, एक हो चुका है। सवाल नंबर छः की बात करते हैं, कितने प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर सत्तावन हजार की राशि एक साल में बढ़कर इतनी हो जाएगी। ठीक है, एक साल में बढ़कर इतनी हो जाएगी, कितने प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर, दर पूछी गई है, जबकि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक आधार पर करनी है। जो दर हमसे पूछी गई है वो तो वार्षिक पूछी गई है, लेकिन गणना जो करनी है हमें अर्धवार्षिक आधार पर करनी है। अर्धवार्षिक का मतलब क्या है, एक साल का ब्याज आया है तो एक साल का मतलब कितना अर्धवार्षिक होता है, छः छः महीने की एक अर्धवार्षिक होती है तो एक साल में दो होती है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इसके अंदर वर्ष तो डबल कर देते हैं कि एक साल था, अर्धवार्षिक की बात करी है, ठीक है, स्टार्टिंग में एक साल था तो अर्धवार्षिक का मतलब वर्ष डबल हो गए हैं, दो दो अर्धवार्षिक होती है, और जो हमारी दर होती है उसको हम आधा कर देते हैं।
तो यानी कि हम, हमारे पास दर जो आएगी अर्धवार्षिक के आधार से जितनी आएगी उसका हम डबल कर देंगे तो हमारी वार्षिक दर आ जाएगी। तो स्टार्टिंग में जो दर आने वाली है हमारी वो अर्धवार्षिक वाली आने वाली है, वो आधी होगी, उसकी डबल करेंगे तो वार्षिक दर आ जाएगी। तो अब देखो करना क्या है, करना क्या है, आपके पास राशि थी कि सबसे पहले आप इनको सरल कर लो थोड़ा, दो जीरो से दो जीरो चला गया है, अब ये स्क्वायर बन रहे हैं, ठीक है, किसका स्क्वायर है, इधर सत्ताईस का स्क्वायर बन रहा है और इधर चौबीस का स्क्वायर बन रहा है। दो साल में दो, यानी कि दो अर्धवार्षिक में इतने से इतना हो जाता है या दो पीरियड में इतने से इतना हो जाता है, तो एक में कितना हो जाएगा, चौबीस से सत्ताईस हो जाएगा, यानी एक, एक पीरियड में चौबीस से कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा, या एक अर्धवार्षिक में इतना हो जाएगा। तो यहाँ ब्याज कितना मिल रहा है, एक अर्धवार्षिक की बात करते हैं तो तीन मिल रहा है। तो यहाँ से हम दर निकाल सकते हैं कि तीन ब्याज आ रहा है किस पर, चौबीस पे आ रहा है, परसेंटेज के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको यदि आप काटते हो तो ये बारह पॉइंट पाँच आता है, यानी साढ़े बारह परसेंट पे आ जाए। किसका, अर्धवार्षिक का ब्याज आया है। तो वार्षिक का आप डबल कर दोगे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा आ चुका है, चार आ चुका है। सवाल नंबर ग्यारह की बात करते हैं। सॉरी दोस्तों, सवाल नंबर ग्यारह की यदि बात करते हैं, एक आयत की लंबाई दोगुनी की जाएगी, दोगुनी की जाती है तो चौड़ाई को कितना कम करना पड़ेगा कि क्षेत्रफल मेरा समान रहे। सबसे पहले तो इस प्रकार से समझिए आप कि मेरे पास मान लिया लंबाई x है और चौड़ाई y है, और इन दोनों का गुणनफल क्या होता है, क्षेत्रफल के बराबर हो जाता है xy। अब दूसरी बात करते हैं कि लंबाई को क्या किया गया, दुगना किया गया, यानी x का अब कितना हो चुका है, टू एक्स हो चुका है। और हमें क्षेत्रफल को xy रखने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा कि इन दोनों का गुणनफल एक्स वाई आए। इसके लिए आपको आधा y को आधा कर दो यहाँ पर, तो ये आपका हो चुका है एक्स वाई का एक्स वाई। तो वो कह रहा है कि यदि लंबाई को दुगना किया गया तो चौड़ाई को क्या करना पड़ा हमें, y से आधा करना पड़ा, y से आधा करना पड़ा, ठीक है, तो आधा करना पड़ा। देखो ऑप्शन कौन सा होगा, पहला ऑप्शन देखो चौड़ाई आधी की जानी चाहिए, बस ये हो गया हमारा, चौड़ाई को क्या करना पड़ेगा, आधा करना पड़ेगा। दूसरा तरीका यदि आपका सिंपल ये है, एग्जाम में करोगे तो थोड़ा सा कम टाइम लगेगा, बस आप इतना ध्यान रखिए, यदि हमें किसी चीज़ को मान लिया ए मान लो, ए है उसको डबल करना पड़ेगा। ए को क्या करना पड़ा, टू ए बनाना पड़ा। कितना बढ़ाया गया, ए बढ़ाया गया। तो उसको बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें ए ही कम करना पड़ेगा। पहली बार इस पे बढ़ाया गया, अब कम किस पे करना पड़ेगा, इस वाले पे कम करना पड़ा, यानी कि ए कम करना पड़ा किस पर, टू ए पे कम करना पड़ेगा। कितना कम करना पड़ा, ए ही कम करना पड़ा। यानी कि देखो टू ए पे ए कम करना पड़ा, कितना कम करना पड़ा, आधा कम करना पड़ा। यहाँ पर भी आप देख सकते हो ये आधा है किसका, इस टू ए का, और इधर बढ़ाया कितना गया, ए ही बढ़ाया गया और डबल हो चुका है इधर। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हो कि यदि बढ़ाते हैं ए से टू ए किया तो वापस ए करने के लिए कितना कम करना पड़ा, ए ही हमें कम करना पड़ता है। अब आप देख लो कितना कम करना पड़ा, ये यदि अनुपात में देखते हैं तो एक बटे दो कम करना पड़ा। इतना कम करना पड़ा किस पर, टू ए पर, तो आधा कम करना पड़ गया। सवाल नंबर सत्रह की बात करते हैं। X plus one, x plus two और इसके गुणन, x plus one और x plus two इसके गुणनखंड दे रखे हैं आपको। A और b का मान बताना है। यदि ये इसके गुणनखंड है तो यहाँ से पहले गुणनखंड से हम यदि x का मान निकालते हैं बराबर जीरो रख के तो कितना आएगा, x बराबर माइनस वन आएगा। अब ये समीकरण को सेटिस्फाई करना चाहिए, यानी इस समीकरण में यदि ये मान रखता हूँ तो ये जीरो हो जानी चाहिए। तो मैं मान रखता हूँ माइनस वन रखोगे तो कितना आ जाएगा, एक तो माइनस आ जाएगा, फिर यहाँ पर प्लस आ जाएगा, क्योंकि जहाँ पर पावर जहाँ पर पाया पावर विषम है वहाँ पर माइनस आएगा, जहाँ पर पावर सम है वहाँ पर प्लस आएगा। तो ये थ्री हो चुका है, उसके बाद में यहाँ माइनस भी आ जाएगा। पहली समीकरण हमारी ये हो चुकी है। दूसरा, यदि x का मान यदि मैं माइनस एक्स का मान दूसरे से रखता हूँ, x plus two बराबर जीरो करके रखता हूँ, तो यहाँ से x का मान माइनस दो आएगा, जो कि यदि आप रखते हो तो ये माइनस आठ ये हो जाएगा। फिर आपका यहाँ पर होगा चार, चार तीन बारह हो जाएगा, फिर माइनस का टू बी हो जाएगा, इतना आएगा दूसरे समीकरण से। तो यहाँ से यदि मैं और ज़्यादा सॉल्व करता हूँ, a plus B को एक साइड रख लिया, तीन को इधर ले गया, इसी प्रकार से इधर भी एट ए और टू बी को एक साइड रख के इसको ले गया तो ये बारह हो गया। थोड़ा सा और सरल करते हैं इसको, तो चार ए प्लस बी बराबर कितना हो चुका है, इधर भी दो का भाग दिया और इधर भी दिया तो छः हो चुका है।
अब ये दो इक्वेशन आप आपके पास आ चुकी है, एक इक्वेशन ये आ चुकी है, एक इक्वेशन ये आ चुकी है। तो दूसरी इक्वेशन में मैं इसको लिख सकता हूँ कि three A plus A plus B, यानी कि चार ए को मैंने तोड़ के लिख दिया है three A plus A plus B के रूप में इस प्रकार से। ऐसा करने से क्या होगा, जो इक्वेशन एक से मान है ए प्लस बी का मान यहाँ पर आप रख दो, कितना है तीन दे रखा है, बाकी हमारे पास थ्री ए प्लस थ्री बराबर सिक्स हो चुका है। सरल करोगे तो थ्री ए बराबर तीन को इधर लाओगे तीन और सरल करोगे तो एक आ जाएगा आपका मान, कितना आ जाएगा ये आपका एक आ जाएगा। कौन सा आ चुका है ऑप्शन नंबर, देखो ए का मान केवल निकालने से हमारा आंसर आ गया है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, बी की निकालने की जरूरत नहीं पड़ी। यदि बी का निकालना है तो ए का मान आप इक्वेशन नंबर एक में रख दोगे तो वहां से बी का मान आ जाएगा आपके पास। ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, ऑप्शन नंबर चार हो चुका है। आगे बात करते हैं सवाल नंबर पैंतीस की। पहली दस विषम प्राकृत संख्याओं का माध्य बताना है। अब देखो विषम संख्याओं का माध्य बताना है, माध्य बराबर क्या होता है, योग बटे नंबर ऑफ संख्याएं, यानी कितनी संख्याएं हैं वो बता देनी है। योग क्या होता है विषम संख्याओं का, एन स्क्वायर होता है, यदि संख्या कितनी है एन संख्या है तो ठीक है। यहाँ आप एन से एन भी काट सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट पहले योग निकाल लो, कितना हो जाएगा एन स्क्वायर रखोगे यानी कि दस रखोगे तो सौ हो जाएगा, बटे दस करोगे दस आ जाएगा आपका। कितना आ चुका है दस आ चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है तीन हो चुका है। यदि वो कहता संख्याएं मेरी सम संख्याएं हैं तो योग यदि माध्य पूछता तो क्या होता, तो योग बटे संख्या करते आप, ठीक है। अब की बार योग कितना हो जाएगा n plus one n n into n plus one हो जाएगा बटे एन हो गया है, यानी कि जो सम संख्याएं होती है उनका योग एन एन प्लस वन होता है। तो ये आपका दस इंटू ग्यारह हो जाएगा बटे दस आएगा, यहाँ से आपका मान ग्यारह आएगा माध्य यदि सम संख्या होता। विषम के लिए ये है विषम के लिए जो कि हमारा आंसर है, और यदि सम का पूछता तो ग्यारह आता। ऑप्शन नंबर तीन हो चुका है। सवाल नंबर बयालीस की बात करते एक आदमी ने पचास रुपए में पाँच के भाव से कुछ सेब खरीदे और फिर उसने उतने ही सेब पचास रुपए में छः के भाव से खरीदे और वह खरीदे गए सेबों को सौ रुपए में ग्यारह के भाव से बेच देता है, तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि हुई। तो उसने देखो पांच सेब खरीदे हैं, कितने में खरीदे, पांच सेब पचास रुपए में इस हिसाब से खरीदे, पचास रुपए लिख दो। फिर छह सेब उतने ही सेब यानी कि बराबर सेब खरीदे उसने, छह सेब पचास रुपए के हिसाब से खरीदे।
अब वो कह रहा है कि पहले और जो बाद में खरीदे वो दोनों बराबर है, तो इनकी क्वांटिटी आपको बराबर करनी पड़ेगी। तो कितने से मल्टीप्लाई करूं, यहाँ पर मेरे को करना पड़ेगा क्वांटिटी बराबर करने के लिए पाँच छः से करना पड़ेगा और इधर पाँच से करना पड़ेगा, तो ही तो दोनों की क्वांटिटी बराबर होगी। तो इधर मल्टीप्लाई करते हैं तो रुपए को भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो तीस की वैल्यू कितनी हो चुकी है अब आपके पास, तीस की वैल्यू कितनी हो चुकी है, छः पाँच है तीस, तीन सौ रुपये हो चुकी है। इधर यदि बात करते हैं, ये आपका तीस की वैल्यू कितनी हो चुकी है, पाँच पाँच है ढाई सौ, यानी कि तीस सेब उसने तीन सौ के हिसाब से खरीदे और तीस सेब उसने ढाई सौ के हिसाब से खरीद लिए हैं। अब आगे बात करते हैं कि बेचने की जब बात आई तो उसने ग्यारह सेब सौ के हिसाब से बेचे हैं। अब देखो ग्यारह सेब उसने सौ के हिसाब से बेचे हैं, ग्यारह सेब किस हिसाब से बेच दिए उसने, सौ रुपए के हिसाब से बेच दिए। टोटल यहाँ खरीदे गए सेबों की संख्या कितनी है, कितनी हो चुकी, कितनी हो चुकी है टोटल खरीदे गए सेबों की संख्या हो चुकी है हमारे पास, ये आपकी तीस हो चुकी, तीस और तीस साठ हो चुकी है। टोटल खरीदे गए सेबों की संख्या कितनी हो चुकी है, साठ हो चुकी है। और अब हमें साठ ही सेब उसने बेचे होंगे, सौ रुपये में ग्यारह के हिसाब से उसने बेचे हैं, तो एक सेब का बेचा हुआ मूल्य कितना आ जाएगा, सौ बट्टे ग्यारह आ जाएगा। तो साठ का कितना आ जाएगा, सौ बट्टे ग्यारह इंटू साठ, साठ का निकालना पड़ेगा हमें। तो देखो साठ सेब उसने कितने में खरीदे हैं, कुल टोटल यदि बात करें तो पाँच सौ पचास में खरीदे, और साठ सेब उसने बेचे कितने में है तो बात करें तो ये आपका हो जाएगा सौ इंटू साठ बटे ग्यारह, इतने में उसने बेचे हैं। तो कितने का लाभ हुआ, लाभ के लिए आपको विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाकर पाँच सौ पचास से भाग देना पड़ेगा। तो ये आपका हो जाएगा, यदि करते हैं सॉल्व तो यहाँ पर यदि लाभ की बात करते हैं तो लाभ बराबर कितना हो जाएगा, लाभ या हानि जो भी है कितने के बराबर हो जाएगा, सौ इंटू साठ बटे ग्यारह, ग्यारह माइनस पाँच सौ पचास, यदि प्लस का रहा तो लाभ हो जाएगा और यदि माइनस आया तो मेरा हानि के बराबर। ठीक है, तो ये हो चुका है। और इसको हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं, सात के साथ सौ से मल्टीप्लाई करते हैं परसेंटेज के लिए। अब आपको ये सरल करना है, सरल कैसे करेंगे हम, इतना हो चुका है। अब आप क्या कीजिए, इनका यदि एलसीएम लेता हूँ तो ऊपर इधर सौ आ जाता है, ठीक है, एक चीज़ सौ इंटू साठ करोगे तो कितना आ जाएगा, ये मेरा आ जाएगा छः हज़ार आ जाएगा। और इधर कितना आएगा, ये ग्यारह से यदि आप मल्टीप्लाई करते हो तो जीरो पाँच पाँच और पाँच ये आपका दस, एक का हासिल इतना हो जाएगा। बटे में आपका ग्यारह इंटू पाँच सौ पचास इतना है, और इस पूरे को किससे मल्टीप्लाई कर दिया गया है, सौ से कर दिया। देखो अब जब मैं इसको माइनस करता हूँ, घटाता हूँ, तो मेरे पास माइनस का पचास आता है, इंटू सौ आता है, बटे ग्यारह इंटू पाँच सौ पचास आता है। माइनस का मतलब मुझे हानि हुई है। जीरो से आप एक जीरो काट दो, पाँच से काटोगे तो ग्यारह बार जाएगा, यानी कि माइनस सौ बटे एक सौ इक्कीस परसेंट। और माइनस का मतलब क्या है, हानि, तो हम लिख देते हैं सौ बटे एक सौ इक्कीस परसेंट की क्या हुई है, मुझे हानि हुई है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। सवाल नंबर छियालीस की बात करते हैं। एक दुकानदार ने निर्माता से सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये में पच्चीस कुर्सियां खरीदी और उन्हें <coughs> सॉरी दोस्तों, सवाल नंबर छियालीस की बात करते हैं। एक दुकानदार ने सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये में पच्चीस कुर्सियां खरीदी, पांच कुर्सियों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ पर उसने बेच दिया। ठीक है, तो देखो यहाँ सबसे पहले आप गौर करो कितने लाभ पर बेचा है, विक्रय मूल्य के बराबर लाभ पर बेचा है। तो मैंने विक्रय मूल्य को मानना पड़ेगा, एक्स मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो आंसर आपका रुपए में दिया गया है इसलिए हमने विक्रय मूल्य को एक्स माना है, नहीं तो हम एक रुपये मान सकते थे यदि ये सैंतीस हज़ार वैल्यू नहीं दी होती, परसेंटेज के रूप में केवल दिया होता, सवाल या अनुपात के रूप में दिया होता, तो हम विक्रय मूल्य को केवल एक रुपये मान सकते थे। अब यदि यहाँ पर मूल्य पहले से उन्होंने दे दिया है तो हमने एक्स मान लिया है, यानी कि विक्रय मूल्य कितना हो चुका है एक्स। कितनी कुर्सियों की बात चल रही है, पच्चीस कुर्सियों की, तो पच्चीस कुर्सियों का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, पच्चीस एक्स हो जाएगा। अब लाभ कितना के बराबर हुआ है उसे पांच कुर्सियों के विक्रय मूल्य का, तो एक कुर्सी का विक्रय मूल्य एक्स है तो पांच कुर्सियों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हुआ है, इतना लाभ हुआ है। और क्रय मूल्य कितना है, पच्चीस कुर्सियों का क्रय मूल्य आपको दे रखा है सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये दे रखा है। ये इक्वेशन बन चुकी है आपकी। तो जब मैं पाँच एक्स को उधर ले जाता हूँ तो बीस एक्स बराबर मेरा कितना आ जाएगा, ये आपका सैंतीस हज़ार पाँच सौ आ जाएगा। यहाँ से आप x का मान निकाल सकते हो, जीरो से जीरो कट जाएगी और दो का भाग दोगे तो दो एकम दो, दो दो आठ है सोलह और दो दो सात है चौदह और दो पाँच तीस, ये हो चुका है, दो पाँच है दस। X का मान हमारे पास आ चुका है। X का मान क्या है, एक कुर्सी का विक्रय मूल्य, एक कुर्सी का विक्रय मूल्य आपसे पूछा गया था।
ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। सवाल नंबर उनचास की बात करते हैं। एक अंग्रेजी वर्णमाला में प्रत्येक अक्षर को यादृच्छिक रूप से चुना जाता है, तो इस प्रकार चुने गए अक्षर के स्वर होने की प्रायिकता पूछी गई है। टोटल देखो 26 अक्षर होते हैं और स्वर अक्षर की बात करते हैं तो कितने होते हैं, ये आपके पांच अक्षर होते हैं। तो उसने कहा है कि प्रायिकता बताओ कि स्वर होना चाहिए, स्वर होना चाहिए। तो क्या होगा, स्वर कितने अक्षर है, पांच अक्षर है, इसलिए ऊपर पांच आ चुका है, नीचे छब्बीस। तो इस प्रकार चुने गए अक्षर के स्वर होने की प्रायिकता कि हमें एक अक्षर को चुना, फाइव सी वन बटे करोगे छब्बीस सी वन, तो ये आपका पाँच बटे छब्बीस आ जाएगा, यानी कि वो स्वर होना चाहिए। तो ऊपर तो क्या आ जाएगा आपका संभावित घटनाएं और नीचे सभी घटनाएं। तो संभावित क्या है कि पांच में से होना चाहिए, पांच स्वर थे तो उनमें से ही होना चाहिए, उन्हीं में से चुनना है एक अक्षर को। तो पांच में से एक अक्षर को चुनने का तरीका फाइव सी वन हो चुका है और टोटल छब्बीस थे तो छब्बीस में से एक को चुनने का तरीका क्या हो चुका है, छब्बीस सी वन आ चुका है। नीचे टोटल ऊपर संभावित। तो देखो फाइव सी वन का कितना आएगा, पाँच आएगा और छब्बीस सी वन का छब्बीस आएगा। क्यों? क्योंकि जब आप फाइव सी वन को ओपन करते हो तो ये क्या हो जाता है, पाँच बटे एक आता है। तो इसका मतलब क्या है, एक लिखने की जरूरत नहीं है, पाँच ही आ चुका है, पाँच बटे छब्बीस ही आपकी प्रायिकता हो चुकी है, ऑप्शन नंबर एक आ जाएगा, हो चुका है। आगे बात करते हैं सवाल नंबर तिरपन की। ए माइनस बी दे रखा है, A square plus B square दे रखा है, ये निकालना है। तो A cube minus B cube निकालना है हमें। हमारे पास इक्वेशन होती है ये, यहाँ से यदि मैं सॉल्व करूँ तो ए माइनस बी इस फॉर्मूले को आना चाहिए आपको, A square plus B square plus A B आएगा, टू ए बी नहीं केवल ए बी आएगा। अब देखो इसके लिए हमें किस किस मान की जरूरत चाहिए, ए माइनस बी की जो कि चार है, A square plus B square का मान हमें दे रखा है, कितना दे रखा है, दस दे रखा है, प्लस ए बी। अब हमें ए बी का मान और चाहिए, तो ए बी का मान निकालने के लिए आप क्या करोगे, इसको मान निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर करोगे, ये आपका A square plus B square के बराबर होता है, प्लस टू ए बी होता है। अब देखो ए प्लस बी का मान यदि माइनस की बात की है तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा और यहाँ पर माइनस आ जाएगा। ए माइनस बी का मान हमारे पास चार है तो स्क्वायर करने पे सोलह हो जाएगा, ये आपका दस है, टू ए बी निकालना है। अब देखो ये दस उधर चला जाएगा, ये छः बराबर कितना आ जाएगा, टू ए बी आ जाएगा। तो यहाँ से ए बी बराबर आपका कितना आ जाएगा, तीन आ चुका है। ये जो तीन आ चुका है ये आप मान यहाँ पे रख दो। अब यहाँ रखोगे तो चार है एक आपके पास, दस प्लस तीन, तो कितना हो चुका है ये आपका, देखो कितना आया, ये दस उधर गया, ठीक है, घटाया इधर तो माइनस था ही पहले से, घट के ये माइनस, तो ए बी आपका है ना माइनस तीन आया है, माइनस तीन आया, तो यहाँ पर भी एक माइनस आएगा इस प्रकार से, तो ये चार इंटू आपका कितना हो जाएगा, चार इंटू सात हो जाएगा, इसका मान कितना आ जाएगा आपका अट्ठाईस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा एक हो जाएगा, इस प्रकार से हो जाएगा। आगे बात करते हैं सवाल नंबर इकहत्तर की। सात का वह लघुत्तम लघुत्तम गुणज ज्ञात कीजिए जिसे आठ, बारह और सोलह से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में तीन तीन शेष बचता है। ठीक है, तो आप क्या करो, सबसे पहले तो देखो कि तीन क्या है कि शेष बचता है, सात सात से तो पूरा पूरा विभाजित होता है और इनसे यदि भाग देते हैं तो हर मामले में तीन बचता है। तो आप क्या कर सकते हो, सबसे पहले देखोगे सात से कौन डिवाइड है, सभी है, फिर प्रत्येक में से यदि आप तीन घटाते हो तो ये सिक्सटी सेवन हो जाएगा, इसमें से यदि तीन घटाते हो तो ये आपका पैंतालीस हो जाएगा, इसमें से तीन घटाओगे तो ये आपका एक सौ चौवालीस हो जाएगा, इसमें से यदि तीन घटाते हो तो ये तिरपन हो जाएगा। अब आठ, बारह, सोलह का भाग इनमें से किस में पूरा पूरा जा रहा है, यदि सोलह की बात करें या आठ की, सम संख्याएं होनी चाहिए। देखो ये भी सम नहीं है, पहला ऑप्शन भी नहीं है, दूसरा भी नहीं है और चौथा भी नहीं है, तो एक ही सम ऑप्शन बचा है जिसके अंदर भाग जाएगा, तो ऑप्शन नंबर तीन हो गया, क्योंकि विषम के अंदर तो विषम के अंदर तो दो का ही भाग नहीं जाएगा, तो आठ की तो दूर की बात है, इसलिए ऑप्शन नंबर केवल एक तीन हो चुका है। और यदि वैसे करना था तो एलसीएम ले लो सबसे पहले इन तीनों का, इन तीनों का एलसीएम लोगे तो सोलह तीय कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। तो हमारी संख्या कितनी हो चुकी है, अड़तालीस एक्स प्लस थ्री हो चुकी है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अड़तालीस एक्स प्लस थ्री हो चुकी है। अब आपको सबसे पहले एक्स के मान रखने पड़ेंगे, एक भी रख के देख सकते हो, दो रख के देख सकते हो, तीन रख के देख सकते हो। तो पहले तो उनका मान निकालना पड़ेगा और फिर वो देखना पड़ेगा कि सात से पूर्णतः विभाजित है क्या। जैसे यदि मैं मान रखता हूँ, यदि सबसे पहले एक मान रखा मैंने, अड़तालीस इंटू एक प्लस तीन करोगे तो कितना आ जाएगा, इक्यावन आ जाएगा। अब सात का भाग दे के देखना है कि ये भाग जा रहा है क्या, लघुत्तम गुणज पूछा है सात का, तो भाग दे के देखना पड़ेगा कि सात का भाग इसमें जा रहा है क्या। तो देखते हैं तो शायद नहीं जाएगा, इसलिए ये नहीं होगा, ये कट चुका है। फिर दो रख के देखोगे जब आप अड़तालीस इंटू दो कितना होता है, नाइन्टी सिक्स होता है, प्लस तीन करोगे तो ये आपका नाइन्टी नाइन आता है, इसमें भी सात का भाग नहीं जाता है। तीन रखोगे तो कितना हो जाएगा, अड़तालीस तीय, तीय करोगे तो आपका कितना हो जाएगा, ये आपका एक सौ छियालीस आ जाएगा, और एक सौ छियालीस प्लस तीन करोगे एक सौ तीन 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 बार कम करोगे एक सौ चौवालीस हो जाएगा, एक सौ चौवालीस प्लस तीन करोगे तो एक सौ सैंतालीस आ जाएगा, इसमें सात का भाग जाता है। तो ये मेरा सबसे छोटा ऐसा वैल्यू आ चुकी है जो सात से पूर्णतः विभाजित है। तो यही पूछा गया सबसे छोटी वैल्यू लघुत्तम गुणज, तो ये हो चुका है ऑप्शन नंबर तीन। इस प्रकार से आपका आंसर आ जाएगा। सवाल नंबर बहत्तर की बात करते हैं। पच्चीस छात्रों के समूह में पच्चीस छात्रों के समूह में प्राप्तांकों का औसत छत्तीस दे रखा है। पच्चीस का कितना दे रखा है, छत्तीस दे रखा है। फिर एक छात्र ने समूह को छोड़ दिया जिसके परिणाम स्वरूप छह छात्रों के प्राप्तांकों का औसत बढ़कर सैंतीस पॉइंट पाँच हो चुका, यानी कि एक ने छोड़ दिया तो अब चौबीस बचे और चौबीस का प्राप्तांक कितना हो चुका है, सैंतीस पॉइंट पाँच हो चुका है। तो यहाँ यदि मैं गुणा करता हूँ तो नौ सौ आता है और इधर भी गुणा करता हूँ तो नौ सौ आता है। यानी कि जो छोड़कर गया है एक आदमी उसका गुणांक यानी कि उसका औसत कितना है, जीरो है, क्योंकि यहाँ पर भी पच्चीस का भी नौ सौ आ रहा है और चौबीस का भी कुल टोटल नौ सौ आ रहा है, तो जो एक छोड़ के गया है उसका जीरो है, इसीलिए कोई फर्क नहीं पड़ा। उसके बाद में बात करते हैं, उसके तुरंत बाद एक अन्य छात्र उस समूह में शामिल हो गया जिसके परिणाम स्वरूप प्राप्तांकों का औसत घटकर सैंतीस पॉइंट टू हो गया है। अब देखो एक सम्मिलित हो गया तो वापस पच्चीस हो गए और उनका औसत कितना हो चुका है, सैंतीस पॉइंट टू हो चुका है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो नौ सौ तीस आ जाएगा, यानी कि एक नए छात्र के आने से कितना बढ़ गया, तीस बढ़ गया। तो जो नया छात्र आया था उसकी वैल्यू कितनी है, तीस है। जो नया छात्र आया है, ठीक है, एक नया छात्र जो आया है उसकी वैल्यू तीस है, क्योंकि कुल टोटल में उसकी वजह से वृद्धि हुई है तीस की। अब पूछा गया जो पहले वाला छात्र था और नए छात्र के प्राप्तांकों का औसत, पहले वाले के जीरो थे, नए वाले के तीस है, तो जीरो प्लस तीस करोगे बटे दो करना पड़ेगा, ठीक है, औसत के लिए। तो ये आपका कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, चार हो जाएगा। सवाल नंबर सतहत्तर की बात करते हैं। वन पॉइंट फाइव मीटर लंबा एक प्रेक्षक छब्बीस मीटर ऊंची एक मीनार को, सबसे पहले तो बात करते हैं, देखो ये एक आदमी था, इस प्रकार से एक आदमी था ये। अब ये क्या है कि एक मीनार को इसकी लंबाई, इसकी ऊंचाई कितनी है, ये कितना लंबा है, वन पॉइंट फाइव, यानी कि वन पॉइंट फाइव मीटर लंबा है, ये कितना लंबा है। अब एक प्रेक्षक छब्बीस मीटर ऊंची एक मीनार, अब एक मीनार बना देते हैं, मीनार की ऊंचाई कितनी है, छब्बीस है, हम कह देते हैं ये छब्बीस है। तो यदि यहाँ तक की बात करें, प्रेक्षक तक की बात करें तो वन पॉइंट फाइव है, यहाँ तक की तो वन पॉइंट फाइव है और छब्बीस में से एक घटाते हो तो पच्चीस आता है, तो ये हो चुका है चौबीस पॉइंट पाँच हो चुकी है। बाकी बची हुई लंबाई कितनी हो चुकी है, चौबीस पॉइंट पाँच हो चुकी है। प्रेक्षक की आंख से मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण पूछा गया है और कहा गया है कि ये मीनार और इसके बीच की दूरी कितनी है, इनके बीच की यदि दूरी की बात की जाए तो वो आपकी चौबीस पॉइंट पाँच है।
चौबीस पॉइंट पाँच है, तो ये दूरी भी आपकी चौबीस पॉइंट पाँच होगी और ये दूरी भी आपकी चौबीस पॉइंट पाँच दी है। इसका मतलब ये वाला कोण भी पैंतालीस डिग्री होगा और ये भी पैंतालीस डिग्री होगा, क्योंकि समकोण त्रिभुज में यदि दूरियां दोनों बराबर है तो ये दोनों कोण बराबर होते हैं। और कितने का बराबर होता है कोण, पैंतालीस पैंतालीस का ही होता है सम समकोण समद्विबाहु त्रिभुज में। अब देखो तो प्रेक्षक की आंख से मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण पूछा गया है, कितना आ चुका है, पैंतालीस आ चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, चार हो जाएगा। सवाल नंबर इक्यासी की बात करते हैं। करुणा एक घंटे में एक पुस्तक का एक बटे चार हिस्सा पढ़ लेती है, तो दो घंटे में पंद्रह मिनट में, दो घंटे और पंद्रह मिनट में पुस्तक का कितना हिस्सा पढ़ लेगी? तो चलो एक घंटे में वो कितना पढ़ लेती है भाग, एक बटे चार पढ़ लेती है। अगले एक घंटे में फिर क्या, एक बटे चार और पढ़ लेगी, तो ये हो चुके हैं दो घंटे। अब बची है पंद्रह मिनट की बात, तो पंद्रह मिनट में क्या है, यदि एक घंटे में एक बटे चार पढ़ लेती है, पंद्रह मिनट एक घंटे का चौथा भाग होता है, तो आप इसको यानी कि जितना एक घंटे में पढ़ती है उसका चौथा भाग पढ़ पाएगी, चार से और भाग दे दिया एक बटे सोलह भाग पढ़ पाएगी। तो पहले घंटे इतना, दूसरे घंटे इतना और पंद्रह मिनट में इतना पढ़ पाएगी। तीनों को जोड़ दो, एक बटे चार प्लस एक बटे चार प्लस एक बटे सोलह, इतना कर दो बस। अब जब आप एलसीएम सोलह लोगे तो इधर ऊपर चार आ जाएगा, इधर चार आ जाएगा, इधर एक आ जाएगा, तो ये आपका नौ बटे सोलह आ चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर चौरासी की बात करते हैं। इसके और इसके बीच में कितनी दशमलव संख्याएं हो सकती है? तो अनंत संख्याएं हो सकती है। किन्हीं भी दो दशमलव संख्याओं के बीच में अनंत संख्याएं हो सकती है। आपको दिख रहा होगा कि केवल ये होगी और नहीं हो सकती, तो ऐसा नहीं है, और भी संख्याएं हो सकती है। आप ऐसे मान लो कि 2.252 ये हो गई, तो ये भी तो इसके बाद में ही आएगी, क्योंकि यहाँ यदि मैं बात करता हूँ, यदि इसको लिखता हूँ कुछ नहीं दे रखा तो जीरो लिख दो पीछे। इसके बाद में 2.253 कर देंगे हम, 2.2 इसी प्रकार आगे से आगे चलती रहेगी। इसलिए दो किन्हीं भी दो दशमलव संख्याओं के बीच में कितनी संख्याएं हो सकती है, अनंत संख्याएं होती है, ये आप ध्यान रखते। यदि वो यहाँ पर कुछ कंडीशन दे देता तो उसके अनुसार होता, यानी कि जैसे कि वो कह देता दो दशमलव संख्याओं के बीच में कितनी प्राकृत संख्याओं की। अब प्राकृत संख्या क्या होती है, एक होती है, दो होती है, तीन होती है, इस प्रकार से होती है। तो ऐसी संख्या यदि इनके बीच में पूछता है तब हमारा आंसर जीरो होता कि एक भी नहीं आ सकती ऐसी संख्या है तो इनके बीच में कितनी, एक भी नहीं आ सकती इनके बीच में, तो उस टाइम हमारा आंसर क्या होता, जीरो होता। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। बीच पूछा गया है कि कितनी दशमलव संख्याएं, कौन सी संख्या पूछी है, दशमलव संख्याओं की बात करी है तो अनंत हो सकती है।
ठीक है, तो ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ से दो हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे आज का पेपर है जो कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताना, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करना। और थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं इसी प्रकार के एक और पेपर के साथ।